नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं चाल चक्र और मैं हूं आपके साथ Shailendra Pandey. आज हम बात करने वाले हैं सावन के पवित्र महीने की, जिसकी शुरुआत आज के दिन से हो रही है। ये महीना अपने आप में इतना पवित्र है कि इस महीने के हर दिन में भगवान शिव की कृपा बरसती है और चूंकि उनकी कृपा बरसती है, इसीलिए आप जीवन की बहुत सारी मनोकामनाओं को पूरा कर सकते हैं, अपने भाग्य को चमका सकते हैं। चालचक्र में आज बात इसी विषय पर होगी। क्या खास है, चलिए बताते हैं आपको। आज बात करेंगे कि सावन में आपका भाग्य कैसे चमकेगा, सावन में कैसे भगवान शिव की कृपा आपके ऊपर बरसेगी और सावन में किन बातों का ध्यान रखना है, कौन-कौन सी सावधानियों का पालन करना है, ये भी समझेंगे। सबसे पहले जानते हैं कि सावन के महीने की महिमा क्या है, सावन के महीने की इंपॉर्टेंस क्या है। ये जो सावन का महीना है वो हिंदुओं के पवित्र चातुर्मास में से एक माना जाता है। चातुर्मास के चार महीने होते हैं, श्रावण, भाद्रपद, आश्विन और कार्तिक। उसमें जो चातुर्मास का पहला महीना है तो सबसे ज्यादा पवित्र है, उसे कहते हैं सावन। इस महीने का संबंध पूर्ण रूप से शिव जी से माना जाता है। माना जाता है कि इस महीने का जो नियंत्रण करते हैं वो भगवान शिव करते हैं। ऐसा पुराण कहते हैं, पौराणिक कथा कहती है कि इस महीने में समुद्र मंथन हुआ था और जब समुद्र मंथन हुआ तो कालकूट नाम का हलाहल विष निकला। जनता की रक्षा करने के लिए, सृष्टि की रक्षा करने के लिए भगवान शिव ने उस विष का पान कर लिया। हलाहल विष इतना ज्यादा उग्र था कि उसको भगवान शिव ने अपने कंठ में रोक लिया और उसकी उग्रता उनके अंदर बनी रही। भक्त इसीलिए इस महीने में भगवान शिव को जल अर्पित करते हैं कि जो विष लेकर भगवान शिव ने हमें जीवन दिया है, हम उसका आभार व्यक्त करें और भगवान शिव को जल अर्पित करके उनकी उग्रता को शांत करें। वो कार्य इस महीने में किया जाता है। पूरे वर्ष भर अगर आप भगवान शिव की पूजा करते हैं और उससे जो फल मिलता है वो फल केवल सावन में पूजा करके पाया जा सकता है। आप साल भर शिव पूजन नहीं कर पाते, कोई बात नहीं, लेकिन अगर सावन में आप भगवान शिव की पूजा करें तो सावन में इसका फल पा सकते हैं।
तपस्या, साधना और वरदान को प्राप्त करने के लिए यह महीना बहुत शुभ होता है। आप तपस्या करना चाहते हैं, आप साधना करना चाहते हैं, आप भगवान शिव से मनचाहा वरदान पाना चाहते हैं, उसके लिए यह महीना बहुत शुभ होता है और इस महीने में की गई प्रार्थना, की गई तपस्या निष्फल नहीं होती। इस बार सावन का महीना 28 जुलाई से शुरू हो रहा है, यानी आज के दिन से शुरू हो रहा है और ये 26 अगस्त तक रहेगा। और इस बार सावन शनिवार से शुरू हो रहा है। सावन के शनिवार को संपत शनिवार कहते हैं, संपत्ति देने वाला शनिवार कहते हैं। इसलिए इस बार सावन और भी ज्यादा शुभ तो है ही, धनदायक है, पैसा देने वाला है, संपत्ति देने वाला सावन है, क्योंकि संपत शनिवार से सावन की शुरुआत हो रही है। अब ये जानते हैं कि सावन के महीने में किस तरह के विशेष लाभ हो सकते हैं, किस तरह के विशेष फायदे हो सकते हैं। देखिए, जिनका विवाह नहीं हो पा रहा हो, ऐसे लोग अगर प्रार्थना करें, अगर उपासना करें, तो सावन में विशेष प्रयोग करके, विशेष उपासना करके विवाह का वरदान पा सकते हैं। शिव और पार्वती की कृपा से उसका भी विवाह हो सकता है जिसकी कुंडली में विवाह होने के योग नहीं हैं। जिनकी कुंडली में आयु भाव कमजोर है या जिनकी कुंडली में उम्र की समस्या है या स्वास्थ्य की समस्या है, उन्हें भी आयु रक्षा का वरदान सावन के महीने में मिल सकता है। भगवान शिव कालों के काल हैं, महाकाल हैं, उनकी पूजा करने से निश्चित निश्चित रूप से भगवान शिव की कृपा से आयु की रक्षा होगी और स्वास्थ्य का वरदान मिलेगा। सावन में शनि की पूजा सबसे ज्यादा फलदायी होती है और सावन के शनिवार को संपत शनिवार कहते हैं, यानी वो शनिवार है जो आपको संपत्ति देता है, जो आपको संपत्ति प्रदान करता है। इसलिए सावन के शनिवार की पूजा करने से आपको शनि से संबंधित तमाम शुभ फल मिलते हैं और शनि से संबंधित पीड़ा दूर हो जाती है। सावन के महीने में कुंडली के तमाम दोषों को शांत कर सकते हैं, जैसे अगर ग्रहण दोष है उसको शांत कर सकते हैं, राहु दोष को शांत कर सकते हैं, गुरु चांडाल दोष को शांत कर सकते हैं, या कुंडली में कोई और खराब योग है, विष योग है या कोई अन्य खराब योग है, उसको भी सावन में आसानी के साथ शांत कर सकते हैं।
पूरे साल में सावन का मौका एकमात्र मौका होता है जब इस महीने में सांपों की पूजा होती है, सर्प की पूजा होती है। बाकी पूरे साल में सर्प की पूजा कभी नहीं होती, लेकिन सावन की शुक्ल पक्ष की पंचमी को नाग पंचमी के रूप में मनाते हैं और उस दिन सर्पों की पूजा की जाती है। तो सावन का महीना अपने आप में बड़ा विशेष है और विशेष इसीलिए है क्योंकि देवाधिदेव mahadev की शक्ति है इस महीने के पास। और आप जानते हैं कि केवल शिव के बारे में कहा गया है, भावी मेट सकेउ त्रिपुरारी, यानी विधाता का विधान केवल शिव बदल सकते हैं, दुनिया में और कोई भी विधाता का विधान नहीं बदल सकता। इसीलिए जब विधाता का विधान बदलने वाले का महीना है तो आप इसमें प्रार्थना करके वो सब पा सकते हैं जो आपकी कुंडली में नहीं है, जो आपके जीवन में नहीं लिखा हुआ है। तो सावन के महीने में वर्षा की बूंदों के साथ वरदान भी बरसते हैं। सिर्फ उन वरदानों को पकड़ने की जरूरत है, भगवान शिव से प्रार्थना करने की आवश्यकता है। सावन के महीने की विशेष सावधानियां क्या हैं, किन सावधानियों का पालन किया जाएगा? सावन के महीने में जल का संचयन करें, यानी जल को बचाएं, जल को सुरक्षित रखें, जिसको वाटर हार्वेस्टिंग कहा जाता है। जल को बचाने की कोशिश करें और जल की बर्बादी बिल्कुल ना करें कि बरसात हो रही है तो पानी बर्बाद करो, ऐसा बिल्कुल ना करें। जल का संचयन करें, वाटर हार्वेस्टिंग करें। इस महीने में, सावन के महीने में साग और पत्तेदार चीजों का सेवन नहीं करना चाहिए। लीफी वेजिटेबल्स का प्रयोग नहीं करना चाहिए, क्योंकि सावन के महीने में कीड़े मकोड़े आ सकते हैं और वो खाने से आप दिक्कत में आ सकते हैं, आपको बैक्टीरिया का इन्फेक्शन हो सकता है। इसलिए सावन के महीने में साग और पत्तेदार चीजों का सेवन ना करें। बासी और भारी खाना मत खाइए, क्योंकि सावन में पाचन क्षमता कमजोर होती है। बासी खाने से, भारी खाने से आप बीमार पड़ सकते हैं। और सावन में मांस मदिरा का प्रयोग तो आप बिल्कुल मत कीजिएगा। मांस मदिरा का प्रयोग करना सावन में सख्त मना है। सावन के महीने की जो धूप होती है ना, वो कभी-कभी निकलती है, लेकिन बड़ी तेज होती है, बड़ी चुभती है आंखों में। इस तेज धूप में घूमने से बचना चाहिए, नहीं तो आंखों में कंजक्टिवाइटिस हो सकता है, जिसको आप कहते हैं आंख आ गई है, और अन्य संचारी बीमारियां जो इन्फेक्शन से फैलती है वो सावन में आपको हो सकती है। इसलिए सावन में अपने आप को स्वस्थ बनाए रखने का प्रयास हम सबको करना पड़ेगा।
तो सावन की सावधानियां भी जान ली। अब ये जानते हैं कि सावन में सामान्य रूप से पूजा कैसे करेंगे, क्या तरीका होगा। देखिए, सावन के सोमवार बड़े इंपॉर्टेंट होते हैं, बड़ा महत्वपूर्ण मामला होता है। सोमवार का दिन शिव का दिन, सावन का महीना शिव का महीना, चंद्रमा का दिन चंद्रमा का महीना, शिव और चंद्रमा दोनों की कृपा इस दिन में रहती है। इसीलिए सावन के हर सोमवार को जहां तक संभव हो उपवास रखिए। सावन में रोज अपने घर से एक लोटा जल भर करके ले जाइए और शिवलिंग पर चढ़ाइए बेलपत्र के साथ। सावन में दूध का प्रयोग कम से कम करना चाहिए और शिवलिंग पर दूध बहा करके बर्बाद मत कीजिएगा। जरा सा एक आध बूंद, आधा चम्मच प्रतीकात्मक रूप से अर्पित करें। आप चाहें तो किसी को दान कर दें बाकी दूध। और तांबे से दूध बिल्कुल मत चढ़ाइएगा, तांबे का दूध विष होता है और ये विष वाली चीज अर्पित करना ठीक नहीं है। रोज सवेरे शिव पंचाक्षर स्तोत्र का नागेंद्रहाराय त्रिलोचनाय, यह है ना नमः शिवाय का एक्सप्लेनेशन है, तो शिव पंचाक्षर स्तोत्र का या शिव मंत्र का नमः शिवाय का जप करना आपके लिए फायदेमंद होगा। ऐसा रोज करें सावन में और इसके बाद ही जलपान या फलाहार ग्रहण करें। अगर आप रुद्राक्ष पहनना चाहते हैं तो सावन का महीना इसके लिए सबसे ज्यादा उपयुक्त है, सबसे ज्यादा उत्तम है। सावन में रुद्राक्ष पहनना, रुद्राक्ष धारण करने की शुरुआत करना सबसे ज्यादा बढ़िया होता है। वैसे तो भगवान शिव के अनंत मंत्र हैं, शिव के अनंत नाम हैं, कण कण में शिव व्याप्त हैं, हर कण शंकर है। लेकिन भगवान शिव के किस मंत्र का जप किया जाए सावन में जिससे भगवान शिव की विशेष कृपा प्राप्त हो? शिव तो बहुत जल्दी प्रसन्न होते हैं, कभी सुनाऊंगा शिव की कृपा की कहानी, लेकिन फिलहाल ये जाने रहिए कि आपको कुछ मंत्र बताते हैं जिनमें से कोई एक मंत्र आप ले लीजिएगा और पूरे सावन भर उस मंत्र का जप कीजिएगा, देवाधिदेव mahadev की कृपा आपको मिलेगी। पहला मंत्र नमः शिवाय। शिव पंचाक्षर है, भगवान शिव का और दुनिया का सबसे अमोघ मंत्र है नमः शिवाय, ये मंत्र है। दूसरा मंत्र है ओम नमो भगवते रुद्राय, ओम नमो भगवते रुद्राय, इस मंत्र का जप भी कर सकते हैं। तीसरा मंत्र है ओम चंद्रशेखराय नमः, ओम चंद्रशेखराय नमः। अगर चंद्रमा की वजह से जीवन में कोई दिक्कत हो तो इस मंत्र को पूरे सावन भर पढ़िए, चंद्रमा की समस्या दूर हो जाएगी।
अगर शीघ्र विवाह चाहते हैं या वैवाहिक जीवन को बढ़िया करना चाहते हैं तो भगवान शिव और मां पार्वती का एक मंत्र पढ़ेंगे। मंत्र देखिए स्क्रीन पर, मंत्र है ओम उमा महेश्वराभ्याम नमः। ओम उमा महेश्वराभ्याम नमः। इस मंत्र का जप करने से भगवान शिव और पार्वती की कृपा से विवाह जल्दी होगा और अगर विवाह हो चुका है तो वैवाहिक जीवन सुंदर होगा। तो अपनी जरूरत के हिसाब से सावन में मंत्र जपें और कोई आवश्यकता नहीं है, सिर्फ शिव कृपा के लिए मंत्र जपना चाहते हैं तो नमः शिवाय का अधिक से अधिक जप करें। नमः शिवाय का अधिक से अधिक जप करना आपके लिए बहुत फायदेमंद होगा। सावन में एक बात और भी याद रखने लायक है, बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि सावन में सोमवार बहुत इंपॉर्टेंट है भगवान शिव की पूजा के लिए, शनिवार बहुत इंपॉर्टेंट है शनि से धन संपत्ति पाने के लिए, और मंगलवार बहुत इंपॉर्टेंट है मां मंगला गौरी की पूजा करने के लिए। तो जिन महिलाओं का विवाह नहीं हो पा रहा है या जिनकी शादी हो चुकी है और वैवाहिक जीवन में दिक्कत आ रही है, वो सावन के मंगलवार को मां पार्वती की उपासना करें। भगवान शिव के साथ करना चाहें करें, अकेले करना चाहें अकेले करें, लेकिन सावन के मंगलवार को मां पार्वती की उपासना करें, उन्हें फूल चढ़ाएं, श्रृंगार की चीजें चढ़ाएं, उन्हें सिंदूर लगाएं। ऐसा करने से मां पार्वती की कृपा से उनका विवाह जल्दी होगा और अगर विवाह हो चुका है तो वैवाहिक जीवन की मुश्किल दूर हो जाएगी। तो सावन का सोमवार, सावन का मंगलवार और सावन का शनिवार बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और इन दिनों में अगर भगवान शिव, मां पार्वती और शनिदेव की पूजा की जाए तो निश्चित रूप से आप अपने मनचाहे वरदान पा सकते हैं। और सावन में रुद्राक्ष पहनना भी बहुत फायदेमंद होता है। और सावन के बरसात की बूंदों में भगवान शिव का जो वृक्ष है, भगवान शिव का जो पौधा है बरगद, इसे जरूर लगाएं। बड़ का पौधा ला करके, वट वृक्ष का पौधा ला करके सार्वजनिक स्थान पर, पार्क में, सड़क के किनारे अगर आप बरगद का पौधा लगाते हैं तो आपके लिए बहुत सुंदर होगा, बहुत अच्छा होगा।